हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूं Nokia 5.1 Plus और Realme U1। इस वीडियो में हम करेंगे इन दोनों मोबाइल्स का Comparison और जानेंगे इन दोनों में सबसे बेहतर कौन सा है। तो अगर आप सोच रहे हैं Nokia या Realme का मोबाइल लेने की, तो इस वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। मैं आपको बताऊंगा 10 से बारह हज़ार तक के बजट में आने वाले ये दोनों मोबाइल्स में आपके लिए सबसे ज़्यादा बढ़िया कौन सा रहेगा, इन दोनों मोबाइल्स में क्या-क्या कमियां हैं, क्या-क्या अच्छाइयां हैं। Nokia 5.1 Plus आता है ग्यारह हज़ार रुपये के आसपास और Realme U1 जो कि अभी हाल ही में लॉन्च हुआ है, ये आपको फ्लिपकार्ट पे मिल जाएगा या फिर अमेजन पे बारह हज़ार रुपये के आसपास। प्राइस इन दोनों मोबाइल्स की बहुत ही अच्छी है इन दोनों मोबाइल्स के फीचर्स के हिसाब से, क्योंकि इन दोनों मोबाइल्स में आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छे फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। सबसे पहले Realme U1 का कैमरा, आपको जो डुअल कैमरा मिलता है वो मिलता है थर्टीन प्लस टू मेगा पिक्सल का। ये मोबाइल मिलता है आपको बहुत ही ज़्यादा ग्लॉसी लुक के अंदर। आप देख सकते हैं लाइट का रिफ्लेक्शन इसके बैक पैनल पे बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। बाकी इसके अलावा आपको Nokia 5.1 Plus में भी आपको डुअल कैमरा मिल जाता है थर्टीन प्लस फाइव मेगा पिक्सल का। Nokia 5.1 Plus भी आपको मिल जाता है बहुत ही ज़्यादा ग्लॉसी लुक के अंदर, मिरर टाइप का आपको व्यू मिल जाता है इसके अंदर, तो बहुत ही प्यारा लग रहा है ये मोबाइल भी लुकिंग वाइज। बाकी दोनों मोबाइल्स के अंदर आपको नॉच वाली डिस्प्ले मिल जाती है, 6.3 इंचेस की डिस्प्ले आपको मिलती है Realme U1 के अंदर और 5.86 इंचेस की आपको डिस्प्ले मिलती है Nokia 5.1 Plus में। तो डिस्प्ले साइज़ भी इन दोनों मोबाइल्स का काफ़ी कमाल का है, ज़्यादा बढ़िया आपको काफ़ी अच्छी साइज़ में डिस्प्ले मिल जाती है U1 के अंदर। और उसके बेजल्स आप देख सकते हैं दोनों ही मोबाइल्स के U1 के बेजल्स जो हैं Nokia के Comparison में छोटे हैं और Nokia की ब्रांडिंग जो आपको मिलती है बेजल्स के ऊपर वो उसको काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम लुक देती है। चलिए दोनों मोबाइल्स का यूज़र इंटरफेस मैं आपको दिखाता हूँ और देखते हैं इनके अंदर आपको क्या-क्या फंक्शंस मिल जाते हैं। तीन जी बी रैम और बत्तीस जी बी की इंटरनल स्टोरेज आपको Nokia में मिलती है और तीन जी बी की रैम और बत्तीस जी बी की इंटरनल स्टोरेज आपको U1 के अंदर मिलती है, जिसका प्राइस है बारह हज़ार रुपये। करीब से मैं आपको दोनों ही मोबाइल्स का डिस्प्ले का लुक दिखा देता हूँ, आप कलर्स के अंदर डिफरेंस देख सकते हैं। दोनों ही मोबाइल्स की डिस्प्ले काफ़ी अच्छी लग रही हैं। इसके अलावा एजेस आप देख सकते हैं Nokia के Comparison में U1 के अंदर काफ़ी ज़्यादा छोटे हैं। 409 PPI आपको U1 में मिलता है, दो सौ सत्तासी PPI आपको Nokia में मिलता है। तो डिस्प्ले के मामले में तो U1 ज़्यादा बढ़िया है Nokia से। बाकी बात कर लेते हैं वेट के बारे में, तो 150 ग्राम के आसपास वेट है Nokia का और एक सौ अड़सठ, एक सौ सत्तर ग्राम के आसपास आपको वेट मिलता है U1 का। तो Nokia का मोबाइल आपको काफ़ी ज़्यादा लाइट वेट मिल जाता है, काफ़ी हैंडी मोबाइल है, ये चीज़ इस मोबाइल का प्लस पॉइंट है। बात करें डिज़ाइन की, तो Nokia का मोबाइल बहुत ही ज़्यादा प्यारा मिलता है, आपको चारों तरफ से ग्लॉसी लुक मिल जाता है। Nokia के मोबाइल में एक कमी है कि इसके अंदर आप दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड तीनों चीज़ें एक साथ नहीं लगा सकते और U1 के अंदर आप दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड तीन चीज़ें एक साथ लगा सकते हैं। बाकी दो जियो के सिम एक साथ दोनों ही मोबाइल्स के अंदर चल जाएंगे। एक Nokia के अंदर आपको बेनिफिट ये मिलता है, इसके अंदर आपको टाइप सी केबल का सपोर्ट मिल जाता है, जो कि इस मोबाइल की काफ़ी खास बात है। और U1 के अंदर आपको USB to micro USB cable मिलती है, तो ये इस मोबाइल में थोड़ी सी कमी है, इसके अंदर अगर टाइप सी केबल दे देते तो बहुत ही बढ़िया रहता। फिंगरप्रिंट स्कैनर तो चलिए दोनों ही मोबाइल्स में आपको मिलता है, लेकिन Nokia के मोबाइल में ये कमी है, इसके अंदर आपको फेस अनलॉक का ऑप्शन नहीं मिलता है और U1 के अंदर आपको फेस अनलॉक का ऑप्शन मिल जाता है। फ्रंट कैमरे की बात करें तो 25 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा आपको मिलता है U1 में जिससे आप काफ़ी शानदार सेल्फी फ़ोटोज़ ले सकते हैं। और Nokia के अंदर आपको मिलता है आठ मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा, तो ज़्यादा बेटर कैमरा आपको फ्रंट का मिलता है। U1 के अंदर काफ़ी बढ़िया कैमरा है इसका फ्रंट में। बैक कैमरे की बात करें तो थर्टीन प्लस टू मेगापिक्सल का U1 के अंदर है और थर्टीन प्लस फाइव मेगापिक्सल का Nokia के अंदर है। तो अगर आपको पोर्ट्रेट मोड्स वाली फ़ोटोज़ लेनी है तो इन दोनों मोबाइल्स में सबसे बढ़िया आपको परफॉर्मेंस मिलेगी Nokia के अंदर बैक कैमरे की। तो फ्रंट कैमरे में U1 अच्छा है और बैक कैमरे में Nokia का मोबाइल अच्छा है। बैटरी के बारे में बात करें तो तीन हज़ार साठ एम एच की बैटरी Nokia में मिलती है और पैंतीस सौ एम एच की बैटरी आपको U1 में मिलती है। तो ज़्यादा बढ़िया बैटरी इन दोनों मोबाइल्स में U1 के अंदर आपको मिलती है। लेकिन एक चीज़ मुझे ये दोनों ही मोबाइल्स में कमी लगी कि Realme के बारे में जैसे सबको पता है, Realme 2 में भी C1 के अंदर भी सात हज़ार रुपये में, साढ़े नौ हज़ार में बयालीस सौ तीस एम एच की बैटरी मिलती है, लेकिन इसमें बारह हज़ार रुपये में भी पैंतीस सौ एम एच की बैटरी कम से कम चार हज़ार एम एच की तो होनी चाहिए थी। इस प्राइस रेंज की कंपटीशन के हिसाब से दूसरी ब्रांड्स के Comparison के अंदर कम से कम चार हज़ार एम एच की, पैंतीस सौ एम एच की बैटरी तो Nokia में भी होनी चाहिए थी। ओरियो का लेटेस्ट वर्जन आपको दोनों मोबाइल्स में मिल जाता है। अब बात कर लेते हैं दोनों ही मोबाइल्स की सबसे मेन चीज़ जो कि है प्रोसेसर। तो ये चीज़ इन दोनों ही मोबाइल्स के अंदर बहुत ही बढ़िया है। मीडिया tech का पी सिक्सटी प्रोसेसर आपको काफ़ी ज़्यादा पावरफुल मिल जाता है Nokia के अंदर ग्यारह हज़ार रुपये में, जो कि एक बहुत ही बढ़िया बात है। और U1 के अंदर तो मीडिया tech का पी सेवेंटी प्रोसेसर आपको मिल जाता है। तो दोनों ही मोबाइल्स में प्रोसेसर बहुत बढ़िया मिल जाते हैं। U1 के अंदर थोड़ा और बेटर मिल जाता है आपको। U1 के अंदर प्रोसेसर फर्स्ट टाइम इंडिया के अंदर ये प्रोसेसर यूज़ करा गया है, जो आपको U1 के अंदर मिलता है बारह हज़ार रुपये में। अब बात कर लेते हैं इन दोनों मोबाइल्स में आपको कौन सा ख़रीदना चाहिए। तो देखिए, डिस्प्ले के मामले में और बैटरी के मामले में और फ्रंट कैमरे के मामले में तो Realme U1 ज़्यादा बढ़िया है। अगर आप बात करें बैक कैमरे की डिज़ाइन के बारे में तो वो मुझे ज़्यादा बढ़िया जो लग रहा है Nokia के अंदर लग रहा है। प्रोसेसर तो दोनों ही मोबाइल्स में आपको काफ़ी ज़्यादा पावरफुल मिल जाते हैं। अगर आप नॉर्मल यूज़र हैं तो उसके अंदर तो आपको कोई दिक्कत ही नहीं आने वाली। व्हाट्सएप, फेसबुक और यूट्यूब वगैरह आप यूज़ करते हैं तो उसके अंदर आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली दोनों ही मोबाइल्स में। मुझे Nokia का मोबाइल हैंडी होने की वजह से, कैमरा अच्छा होने की वजह से, इसके अलावा मुझे एक रीज़न की वजह से और ज़्यादा पसंद आया। Nokia के मोबाइल को मुझे यूज़ करते हुए ऑलमोस्ट एक महीने के आसपास हो चुका है और U1 को मैंने कल ही अनबॉक्स करा है, कल ही मैंने इसको मंगवाया है अमेजन से, लेकिन इसके बैक साइड पे स्क्रैच पड़ गया। मुझे इसका बिल्कुल भी बिलीव नहीं हुआ, बहुत ही ज़्यादा जल्दी इसके ने स्क्रैच पकड़ लिया। ये चीज़ आप खुद देख सकते हैं, Realme के अंदर एम के नीचे आप देखेंगे आपको लंबा सा स्क्रैच दिख जाएगा अगर आप ध्यान से देखेंगे तो। ये चीज़ मुझे थोड़ी डिसअपॉइंटिंग लगी कि Realme 2 Pro में भी मैंने नोटिस करा था स्क्रैचेस बहुत ज़्यादा जल्दी पकड़ लिए थे बैक पैनल ने, और इसके अंदर भी बिल्ड क्वालिटी के मामले में मुझे थोड़ा सा डिसअपॉइंटिंग लगा कि बैक पैनल पे स्क्रैचेस जो हैं काफ़ी ज़्यादा जल्दी आ गए। मैंने कल ही इसको अनबॉक्स करा है और बहुत ही ज़्यादा जल्दी इसने स्क्रैच पकड़ लिया। तो ऐसी कोई बात नहीं है, बड़ी आप केस के साथ यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको यही मोबाइल पसंद है तो आप परचेस कर सकते हैं। प्रोसेसर आपको काफ़ी दमदार मिल जाता है। अब आप मुझे बताइएगा कमेंट सेक्शन के अंदर आपको इन दोनों मोबाइल्स में कौन सा ज़्यादा बढ़िया लगा, ये चीज़ आप मुझे बताइएगा कमेंट सेक्शन के अंदर। वीडियो आपको पसंद आई तो लाइक करके जाइएगा, चैनल पर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, उसके साथ बेल आइकन भी दबा दिएगा ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचती रहें।
इसके अलावा वीडियो आपको हेल्पफुल लगी तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दिएगा व्हाट्सएप फेसबुक पे। और अगर आप इन दोनों मोबाइल्स में से किसी का भी Comparison देखना चाहते हैं किसी और मोबाइल के साथ, तो वो चीज़ भी आप मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर ज़रूर बताइएगा। मैं पूरी कोशिश करूँगा उस वीडियो को जल्द से जल्द आपके लिए लेकर आने की। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।